Topic is passing array as a function argument list. जिस तरह से किसी भी प्रिमिटिव वेरिएबल्स के ऑर्डिनरी वेरिएबल्स को फंक्शन के अंदर एज अ पैरामीटर लिस्ट और एज अ आर्गुमेंट सप्लाई करना पॉसिबल है। सिमिलरली रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग किसी भी array को as a function argument supply करना पॉसिबल है। इस सेशन में जस्ट डिस्कस करेंगे how to supplying an array to the function argument और array as a function argument. Just इस केस में एग्जांपल्स के थ्रू एक्सप्लेन करें। फॉर एग्जांपल सपोज that मैंने कोई फंक्शन डिक्लेरेशन प्रोवाइड किया है void m1, void m1, then remaining part इसका बाद में सप्लाई करूंगा। Then other function क्या क्रिएट किया मैंने as a main function, void main function के अंदर जस्ट प्रोवाइड करेंगे array declaration as integer type of array, int a, size of array is 5 with initial element as 10, 20, 30, 40 and 50। Then currently इसे array के अंदर टोटल एलिमेंट्स कितने क्रिएट हुए हैं, exactly 5 elements. Suppose that main function के अंदर मैं जस्ट कॉलिंग किसके लिए कर रहा हूँ, m1 function, और m1 के लिए एज अ आर्गुमेंट सप्लाई कर रहा हूँ as a array a। For example अगर आपके पास कोई वेरिएबल है like integer x equals to 5, अगर इस पर्टिकुलर वेरिएबल या पर्टिकुलर फंक्शंस के अंदर अगर मैं a के प्लेस पर सिंपली x पास करता हूँ तो x का टाइप क्या है इंटीजर, then x के अकॉर्डिंग इस फंक्शन m1 के अंदर पैरामीटर का टाइप क्या लोगे, whatever type of x, x का टाइप इंटीजर है इसलिए पर्टिकुलर केस में x के रिस्पेक्ट में m1 का पैरामीटर टाइप क्या हुआ, ऑल्सो इंट। इस केस में वेरिएबल नेम प्रोवाइड किया मैंने as a p, like that. It is valid calling for x. Same as suppose that अगर मैं x के प्लेस पर कोई भी array सप्लाई करता हूँ, array के केस में बात करें तो array ए के अंदर टोटल एलिमेंट्स कितने, 5 एलिमेंट, तो इनडायरेक्टली इस केस में टोटल कितने एलिमेंट पास हो रहे हैं, exactly 5 element by storing inside as a array. इस पर्टिकुलर केस में इस पर्टिकुलर फंक्शन का आर्गुमेंट टाइप क्या होना चाहिए, इसे इस केस में टोटल 3 पॉसिबल केस हैं। अगर आप array सप्लाई कर रहे हो then इस केस में वेरिएबल का भी टाइप क्या लोगे, also array. Clear. Plus variable name आप कुछ भी यूज कर सकते हैं, जैसे इस केस में मैंने वेरिएबल नेम यूज किया as a p। Next one, इस केस में जो भी array पास किया इस array का साइज क्या है 5, इस केस में मैंने p के केस में साइज क्या प्रोवाइड किया एग्जैक्टली 5। इस टाइप से किसी भी array को as a function argument supply करके किसी भी पर्टिकुलर पैरामीटर में एक्सेप्ट करना पॉसिबल है। प्लस इसके अलावा अदर पॉसिबल केस क्या होगा, वन मोर केस, जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस सेशन में प्रोवाइड किया था, किसी भी array को अदर array में कॉपी करना या असाइन करना पॉसिबल नहीं है। अगर मीन्स इस केस में जस्ट अगर आपने राइट डाउन किया ए तो इसका जस्ट इंटरनल मीनिंग क्या हुआ, like that int P of 5 equals to, इस कॉलिंग टाइम पर a copy किसमें हो रहा है, inside array variable p। Is it valid और इनवैलिड? अगर p real में कोई array एग्जिस्ट कर रहा है या p अपने आप में कोई array है, then इस केस में असाइनमेंट कैसा है, इनवैलिड असाइनमेंट। रीजन क्योंकि array के अंदर कभी भी असाइनमेंट ऑपरेशन डायरेक्टली परफॉर्म करना पॉसिबल नहीं, मींस एक array को दूसरे array में कभी डायरेक्टली कॉपी करना पॉसिबल है, not possible. तो रियल केस में क्या रहता है, जब भी आप किसी भी फंक्शन के अंदर array डिक्लेरेशन प्रोवाइड कर दो, then array declaration internally convert किसमें हो जाएगा, into equivalent pointer declarations. Means इन दोनों डिक्लेरेशंस के मीनिंग कैसे हैं, एग्जैक्टली सेम मीनिंग्स। इसी के रिस्पेक्ट मैंने पॉइंट प्रोवाइड किया है, array which is declared as a function argument और as a function parameter list will be implicitly converted into pointer declaration. Means automatically convert किस फॉर्म हो जाए, in the form of pointers. For example, then इस पर्टिकुलर थिंग्स को क्लियर कैसे कर सकते हैं, based on given printf statement. Means इस केस में टोटल 2 पॉसिबल केस हैं, या तो p क्या हुआ array विद साइज 5, या फिर p क्या हुआ पॉइंटर। अगर p itself अगर array क्रिएट हो रहा था ना, array के रिस्पेक्ट में p का साइज क्या होना चाहिए, 10 बाइट्स। अगर p itself pointer variable, then pointer के रिस्पेक्ट में p का साइज क्या हुआ, ओनली 2 बाइट्स। Then इस केस में जस्ट इसका साइज %d का यूज करके, printf का यूज करके जस्ट डिस्प्ले कराना possible with the help of size of operator, size of p। Just मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है। इसे p internally convert किस फॉर्म हो जाएगा, pointers के फॉर्म में। अगर p real में pointers के फॉर्म में कन्वर्ट हो रहा है, then p का साइज क्या होना चाहिए, ओनली 2 बाइट्स, because pointer का साइज क्या होता है C language only 2 bytes. तो इस केस में फाइनली करस्पॉन्डिंग आउटपुट क्या प्रिंट होगा, only 2। Next one, same place पर अदर पॉसिबल केस क्या होगा, अगर आप कभी भी array के अंदर फंक्शन पैरामीटर में कोई भी array डिक्लेरेशन प्रोवाइड करते हैं, इस केस में साइज कैसा इसका, size is optional, it is also valid. इस केस में भी array डिक्लेरेशन कन्वर्ट किस फॉर्म होगा, in the form of pointers. One more things, p अगर रियल में पॉइंटर है, टोटल 2 पॉसिबल केस है, या तो p pointer हो या फिर p array हो। और p real में array है, then p के रिस्पेक्ट में इंक्रीमेंट ऑपरेशन कैसा, वैलिड और इनवैलिड, इनवैलिड इंक्रीमेंट ऑपरेशन। लेकिन रियल केस में ये स्टेटमेंट कैसा है, valid statement, because here p is not a array, p is a integer type of pointer, इसलिए इंक्रीमेंट भी कैसा हुआ, ऑल्सो वैलिड। Then इस केस को टेस्ट करने के लिए टोटली मैं इस केस में ए सप्लाई कराया जाए 3 times, a comma a comma a। अगर फंक्शन के अंदर 3 आर्गुमेंट पास किए हैं, then इस पर्टिकुलर केस में पैरामीटर लिस्ट में भी वेरिएबल्स कितने डिक्लेयर होना चाहिए, total 3 declaration. First declaration for assigning first argument, second declaration for assigning second argument, third declaration for assigning third argument. तो इस केस में टोटल तीनों ही केस में डिस्कस कर रहा हूँ। फर्स्ट केस जस्ट मैंने डिक्लेयर किया पॉइंटर वेरिएबल p और array डिक्लेरेशन के फॉर्म में, साइज क्या प्रोवाइड किया इस केस में 5। Next case, one more declaration as int q without any size. Third declaration, int star r। इसे तीनों ही केस कैसे हैं, वैलिड केस, लेकिन तीनों ही केसेस में अगर बात करें तो तीनों में पी क्यू आर तीनों के तीनों वेरिएबल कैसे हैं इस केस में एज अ पॉइंटर वेरिएबल। अगर आप पी क्यू आर तीनों का साइज डिस्प्ले कराओगे तो पी का भी साइज क्या डिस्प्ले होगा 2, क्यू का भी साइज क्या होगा 2, आर का भी साइज क्या होगा ऑल्सो 2, क्योंकि पी इटसेल्फ पी का बिहेवियर कैसा होगा like that, int star p it is equal to int star p. Same as q भी इंटरनली कन्वर्ट किस फॉर्म हो जाएगा like that, int star q, और are already कैसा है ऑल्सो पॉइंटर। Then इस केस में अगेन मैंने डिस्प्ले कराया साइज ऑफ, मीन्स अगर पी और क्यू अगर रियल में array होते थे ना, array के अंदर array कॉपी करना रियल केस में पॉसिबल ही नहीं है। अगर यहाँ असाइनमेंट पॉसिबल है just because of pointer conversion, means pointer में array को असाइन करना पॉसिबल, लेकिन array टू array असाइनमेंट कैसा है, इनवैलिड असाइनमेंट। Then इस केस को क्लियर करने के लिए जस्ट मैं एग्जांपल के केस में डिस्प्ले करा रहा हूँ size of P, size of Q and size of R. Then what is the output of given example? Same as size of Q comma size of R. Then this example will be completed like that. It's just इस केस में एग्जीक्यूशन किस प्लेस से स्टार्ट होगा, from main function. Main function के अंदर जस्ट मैंने सिंगल वेरिएबल डिक्लेरेशन प्रोवाइड किया called as array declaration A. Then main function जब स्टैक के फॉर्म में एग्जीक्यूट होगा तो मेन के रिस्पेक्ट में मेमोरी किसके लिए एलोकेट होगा, लोकल वेरिएबल ऑफ मेन, और मेन के अंदर only single local variable provide किया मैंने एज अ array ए। इस केस में मेन के अंदर स्टैक के अंदर क्रिएट किया हुआ simple array 1 2 3 4 5, address something 100 102 and so on, values क्या है 10 20 30 like that. Finally इस केस में मेन के रिस्पेक्ट में array का नेम क्या है ए। नेक्स्ट वन, जैसे इस केस में फंक्शन कॉलिंग स्टेटमेंट कॉल होगा, इस कॉलिंग के अकॉर्डिंग ए के प्लेस पर क्या रिप्लेस हो जाएगा, ए का बेस एड्रेस। ए का बेस एड्रेस मीन्स array के फर्स्ट एलिमेंट का एड्रेस, और एड्रेस को स्टोर कराने के लिए रिक्वायर्ड क्या है ऑलवेज पॉइंटर वैल्यू, इसलिए डिक्लेरेशन कन्वर्ट किस फॉर्म हो रहा है in the form of pointer. Same है सेकंड केस में भी ए के प्लेस पर क्या रिप्लेस होगा, also 100। Then one more case, इस केस में क्या पास हो रहा है एग्जैक्टली 100, मीन्स 100 और बेस एड्रेस कितनी बार पास हो रहा है 3 टाइम, और तीनों ही केस में एड्रेस किसका है ओनली फर्स्ट एलिमेंट का। फर्स्ट एलिमेंट का साइज क्या है 2 बाइट्स। 2 बाइट्स को स्टोर कराने के लिए किस टाइप का पॉइंटर रिक्वायर्ड होगा, ऑलवेज इंटीजर पॉइंटर, इसलिए इस केस में डेटा टाइप क्या यूज किया है इंट। मीन्स function argument के अंदर आप जिस टाइप का array पास कर रहे हो सेम टाइप का पॉइंटर या array डिक्लेरेशन होना कंपलसरी है। वन मोर थिंग्स, आप चाहे पॉइंटर डिक्लेरेशन प्रोवाइड करो या array डिक्लेरेशन, array डिक्लेरेशन भी कन्वर्ट किस फॉर्म हो रहा है in the form of pointer declarations. One more thing, इस केस में अगर array के साइज की बात करें, array का साइज क्या है 5, अगर इस प्लेस पर मैं प्रोवाइड करता हूँ 10 तब भी ये केस कैसा है ऑल्सो वैलिड, क्योंकि आप साइज इस केस में प्रोवाइड करो साइज कैसा, साइज डजेंट मैटर, इसे जस्ट कन्वर्ट केस में हो जाए इंट स्टार पी। तो इसलिए जैसे इस प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन स्टार्ट होगा तो एग्जीक्यूशन के रिस्पेक्ट में कॉल क्या हो रहा है M1 function. जब M1 function हुआ कॉल होगा तो M1 भी लोड कहाँ हो जाएगा टॉप ऑफ the Stack memory M1 के रिस्पेक्ट में इंटरनली 3 लोकल वेरिएबल्स क्रिएट होंगे as P Q R। P का टाइप क्या है पॉइंटर, Q का भी टाइप क्या है ऑल्सो पॉइंटर, और R का भी टाइप क्या है ऑल्सो पॉइंटर। अगर P का एड्रेस क्या है 98, then Q का एड्रेस क्या हुआ एज अ 96, R का एड्रेस क्या हुआ समथिंग 94। फर्स्ट एड्रेस कॉपी किसमें हो रहा है P में, और P क्या है पॉइंटर। Then P इस केस में कितने एलिमेंट्स पॉइंट करेगा only first element, only 2 bytes. Same है, सेम लोकेशन को पॉइंट कौन कर रहा है Q, same location point किसके थ्रू हो रहा है R के थ्रू, क्योंकि तीनों ही केसेस में असाइन किया हुआ सेम मेमोरी एड्रेस। मीन्स इस फर्स्ट एलिमेंट के रिस्पेक्ट में टोटल कितने नेम्स हो जाए 3, star P, star Q and star R। मैंने आपको ऑलरेडी बताया pointers के थ्रू array के एलिमेंट्स कंप्लीटली एक्सेस करना possible by using pointer array expression और पॉइंटर इंक्रीमेंट ऑपरेशंस। एक्सेस कैसे करें, जस्ट नेक्स्ट एग्जांपल में एक्सेस करूंगा और डिस्प्ले कराऊंगा। जस्ट इस केस में टेस्ट क्या करना, size of P, size of Q, size of R। Then इसके जस्ट बाद कॉलिंग के अकॉर्डिंग कंट्रोल का सेंड होगा top of the M1। Then M1 के रिस्पेक्ट में जैसे ही इस प्रिंटफ फंक्शन का एग्जीक्यूशन स्टार्ट होगा, प्रिंटफ के थ्रू जस्ट डिस्प्ले क्या हो रहा है साइज ऑफ P। P क्या है पॉइंटर, तो P का साइज क्या ओनली 2 बाइट। सेम है साइज ऑफ Q, Q क्या है ऑल्सो पॉइंटर, Q का भी साइज क्या डिस्प्ले होगा also 2 byte. Same as R, R के केस में साइज क्या डिस्प्ले होगा ऑल्सो 2 बाइट्स। अगर आप 32 बिट C compiler use करें 16 सॉरी या फिर 64 बिट C compiler use करो, उस केस में क्या पॉइंटर का साइज क्या है ऑलवेज 4 बाइट्स। क्लियर। Then इसके रिस्पेक्ट में एक और एग्जांपल सॉल्व करा रहा हूं आपको। What is the problem with given case. Means just इस केस में रिमेम्बरेबल पॉइंट क्या आपके लिए, जब भी आप किसी भी फंक्शन के अंदर किसी भी टाइप का array पास कर देते हैं, array के केस में array डिक्लेरेशन इंटरनली कन्वर्ट किस फॉर्म होगा, in the form of pointers. One more example, for example again void m1, then m1 के रिस्पेक्ट में डिक्लेरेशन प्रोवाइड किया like array declaration a name doesn't matter, size क्या पास किया मैंने इस केस में 5। लेकिन इसे डिक्लेरेशन के अकॉर्डिंग जस्ट डिस्प्ले करा रहा हूं मैं size of a. Already discuss किया था ए इंटरनली कन्वर्ट किस फॉर्म होगा in the form of pointer declarations. A pointer के फॉर्म में कन्वर्ट होता है, इसलिए इस केस में ए का साइज क्या प्रिंट होगा only 2 bytes. Next one we are calling और क्रिएटिंग मेन मेथड और मेन फंक्शन। मेन के रिस्पेक्ट में इसे डिक्लेरेशंस के अकॉर्डिंग अगर आप कॉन्सेंट्रेट करो तो इस केस में फिक्स्ड हो चुका है, इसमें इसे array के थ्रू या इस फंक्शन के थ्रू केवल वही array एक्सेप्ट करना पॉसिबल है जिसका साइज क्या होना चाहिए एग्जैक्टली 5। क्लियर। लेकिन ऑलरेडी मैंने आपको बोला था इस केस में array डिक्लेरेशन कन्वर्ट किस फॉर्म होगा like that int star a। तो स्टार ए क्या है इंटीजर पॉइंटर, इंटीजर पॉइंटर के अंदर आप असाइन क्या कराओगे array के फर्स्ट एलिमेंट का एड्रेस। अब इसे array का साइज 5 है, 10 है या 100 है या 1000 डजेंट मैटर। यही रीजन है इस केस में इस array के थ्रू किसी भी array साइज को एक्सेप्ट करना पॉसिबल है। फॉर एग्जाम्पल मेन फंक्शन के अंदर मैं टोटल 2 array क्रिएट कर रहा हूँ। First array is a with size 5, Second array is B with size 10, third array is C with size 100 और 1000। क्लियर। नेक्स्ट वन, इस केस में ए के रिस्पेक्ट में बात करें तो ए के लिए कितने बाइट्स एलोकेट होंगे, 10 बाइट्स, क्योंकि सिंगल एलिमेंट का साइज क्या होगा 2 बाइट्स। सेम बी के रिस्पेक्ट में 10 एलिमेंट्स हैं, इसलिए इसके लिए बाइट्स कितने एलोकेट होंगे 20 बाइट्स। सेम array सी के केस में बाइट्स कितने एलोकेट होंगे 2000 bytes. Next one, first case में मैंने कॉल किया M1 by passing A। इस केस में जब M1 call होगा तो M1 के रिस्पेक्ट में पास क्या हुआ एड्रेस ऑफ ए। अगर ए का एड्रेस 100 है तो इसके अंदर सप्लाई क्या हुआ 100, और 100 इटसेल्फ क्या होल array का एड्रेस है, फर्स्ट एलिमेंट का एड्रेस, फर्स्ट एलिमेंट का एड्रेस, और फर्स्ट एलिमेंट का टाइप क्या है इंटीजर। इंटीजर टाइप के एड्रेस को स्टोर करने के लिए ऑलरेडी रिक्वायर्ड क्या हुआ pointers लिए पर्टिकुलर डिक्लेरेशन कन्वर्ट किस फॉर्म हुआ pointers के फॉर्म में। जैसे ही ए पास करेंगे तो ए इटसेल्फ इस फंक्शन डिक्लेरेशन के अंदर पैरामीटर की लिस्ट में ए क्या है पॉइंटर, और पॉइंटर का साइज क्या प्रिंट होगा इस केस में एग्जैक्टली 2 बाइट्स। इस केस में एक्चुअल array का साइज क्या है डजेंट मैटर। क्लियर। सेम है, मैंने वन मोर टाइम प्रोवाइड किया है अगेन M1, लेकिन इस केस में कॉल क्या किया है बी। बी के केस में साइज की बात करें तो बी का साइज क्या है 10, जबकि ए के केस में साइज क्या है 5। दोनों के साइज कैसे हैं डिफरेंट, लेकिन फिर भी असाइनमेंट है फंक्शन कॉलिंग स्टेटमेंट कैसा वैलिड स्टेटमेंट, because क्यों इस केस में अगेन बी के प्लेस पर क्या रिप्लेस हो जाएगा array बी का बेस एड्रेस, और ए कन्वर्ट किसमें हो जाएगा pointers में। तो अगेन ये एड्रेस कॉपी किसमें हो रहा है pointers के फॉर्म में। तो सेकंड टाइम जब अगेन M1 call होगा array का साइज 10, लेकिन फिर भी इस केस में ए पॉइंटर ए का साइज क्या डिस्प्ले होगा only 2 bytes in second case also. Same as again मैंने कॉल किया M1, और M1 के रिस्पेक्ट में सप्लाई क्या किया सी। सी के रिस्पेक्ट में बात करते हैं, सी के केस में अगेन फिर से पास किया हुआ इस array के फर्स्ट एलिमेंट का एड्रेस, और फर्स्ट एलिमेंट का साइज क्या है 2 बाइट्स। Then और इस केस में array डिक्लेरेशन भी कन्वर्ट किसमें हो रहा है pointers के फॉर्म में। तो अगेन सी का जब एड्रेस पास करोगे तो उस केस में भी ये क्या है पॉइंटर अगेन, then again इस केस में साइज क्या डिस्प्ले होगा 2। क्लियर। अब इस केस में आपको प्रॉब्लम समझ में आ रहा है, प्रॉब्लम क्या है इस क्राइटेरिया के अंदर, जब भी आपको array पास कर रहा है as a function argument, then इस केस में आपको इसे M1 function के अंदर कैसे पता चले करेंटली आपने जो भी array पास किया है ये इस array का एक्चुअल साइज क्या है। क्लियर। इस केस में हम इस array का एक्चुअल साइज फाइंड आउट करना पॉसिबल है क्या, not possible. For example अगर इस पर्टिकुलर फंक्शन है M1 के अंदर मुझे सप्लाइड array के एलिमेंट डिस्प्ले कराना है, तो एलिमेंट को डिस्प्ले कराने के लिए जस्ट यूज क्या करोगे इस प्लेस पर फॉर लूप यूज क्या करेंगे जस्ट इस केस में as a loop, means function parameter के अंदर फाइनली आप सप्लाई क्रिएट क्या करोगे एज अ पॉइंटर, या फिर पॉइंटर के प्लेस पर simply array declaration. Array declaration without size भी क्रिएट करना पॉसिबल है। मींस डायनामिक मींस इस केस में टोटल आपका सिंटैक्स 3 है, लेकिन तीनों के मीनिंग कैसे हैं एग्जैक्टली सेम। आप कोई भी सिंटैक्स फॉलो करके पैरामीटर डिक्लेयर कर सकते हो या नहीं। नेक्स्ट वन, लेकिन अगर इस पर्टिकुलर M1 function के अंदर अगर गिवन array का मुझे साइज डिस्प्ले कराना, सॉरी एलिमेंट डिस्प्ले कराना, तो फर्स्ट केस में मैंने पास क्या किया ए, और array ए के रिस्पेक्ट में तो श्योर है array ए का साइज क्या है, array के अंदर एलिमेंट्स कितने 5 एलिमेंट।
इस केस में लूप के थ्रू जब एलिमेंट डिस्प्ले कराएं तो क्रिएट क्या करेंगे, variable i, for i equals to 0, i less than 5, i plus plus, then display क्या कराओगे इस केस में, simply printf %d p of i। This is the valid case. Clear. इस केस में फाइनली आउटपुट क्या प्रिंट हो जाएगा, ए के अंदर टोटल एलिमेंट्स कितने, 5 एलिमेंट। जो भी इसमें वैल्यू असाइन करो, करंटली देखा जाए तो गार्बेज वैल्यू स्टोर, इस केस में गार्बेज वैल्यू कितनी बार प्रिंट होगा, 5 times. But suppose that same function के अंदर अभी तो कोई दिक्कत नहीं थी कि क्योंकि array ए का एक्चुअल साइज क्या है, इसके अंदर एक्चुअल एलिमेंट्स कितने 5, और लूप भी कितनी बार एग्जीक्यूट किया है 5 टाइम्स। तो ये लॉजिक कैसे है एम1 की, स्टैटिक और dynamic. Static because M1 function currently केवल उसी एलिमेंट, उसी array के एलिमेंट कंप्लीटली प्रोसेस कर सकता है जिसका साइज एग्जैक्टली 5 है। But suppose that second case में सप्लाई कर रहा हूँ array बी, और array बी के रिस्पेक्ट में बात करें तो उसके अंदर एलिमेंट्स कितने 5 और 10 एलिमेंट्स, 10 एलिमेंट्स। लेकिन जब इस केस में जब इस M1 का एग्जीक्यूशन स्टार्ट होगा तो M1 के अंदर ये लूप कितनी बार एग्जीक्यूट हो रहा है, ओनली 5 टाइम्स। array का एक्चुअल साइज 10 है, array के अंदर एलिमेंट्स रियल में 10 है, लेकिन ये लूप कितने एलिमेंट डिस्प्ले कर सकता है, ओनली बिगिनिंग 5 एलिमेंट्स। इस केस में कंप्लीट एलिमेंट एक्सेस हो रहे हैं क्या, नहीं। Same as in case of C. अगर आप इस केस में सी सप्लाई करोगे तो सी के केस में टोटल कितने एलिमेंट्स हैं, 1000 एलिमेंट्स, लेकिन ये लूप कितनी बार एग्जीक्यूट हुआ, only 5 times. One more case, अगर इस केस में array के अंदर ओनली 2 एलिमेंट्स हैं, सी के केस में सी का साइज प्रोवाइड किया 2, तो एलिमेंट्स कितने क्रिएट होंगे, ओनली 2। मीन्स array के सी के अंदर एलिमेंट 2 है, लेकिन फिर भी लूप कितनी बार एग्जीक्यूट हुआ, 5 टाइम्स। तो उस केस में next 3 time garbage value display होने के चांसेस हैं। इस टाइप के लॉजिक्स कैसे हैं, स्टैटिक और डायनामिक, स्टैटिक, not suggested और not recommended. Then how to solve above problem. मैं क्या चाहता हूँ, अगर array के अंदर 5 एलिमेंट्स हैं then loop कितनी बार एग्जीक्यूट होना चाहिए, एग्जैक्टली 5 टाइम्स। सिमिलरली अगर array के अंदर 10 एलिमेंट्स हैं then loop कितनी बार एग्जीक्यूट होना चाहिए, 10 टाइम्स। अगर array के अंदर 2 एलिमेंट्स हैं then loop कितनी बार एग्जीक्यूट होना चाहिए, ओनली 2 टाइम्स। लेकिन कॉलिंग फंक्शन के अंदर किसी भी array का साइज क्या है, इसका इंफॉर्मेशन कॉल्ड फंक्शन के पास अवेलेबल है क्या, नहीं। यही रीजन है करंटली आपके लिए डायनेमिक लॉजिक्स प्रोवाइड करना पॉसिबल नहीं। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप जस्ट इस फंक्शन का डिक्लेरेशन किस टाइप से प्रोवाइड करोगे, मीन्स जब भी आप किसी फंक्शन के अंदर array पास कर रहे हो then array के साथ साथ सप्लाई क्या करोगे, साइज ऑफ करस्पॉन्डिंग array. तो इस केस में array का साइज क्या है 5, तो एक और एक्स्ट्रा पैरामीटर क्या पास करेंगे इस केस में 5। सेम एज बी के रिस्पेक्ट में बात करें, जब आप बी पास करोगे तो बी के रिस्पेक्ट में बी के अंदर एलिमेंट्स कितने 10, तो इस केस में साइज क्या पास करेंगे 10, या साइज किस फॉर्म में, नंबर ऑफ बाइट्स के फॉर्म में और नंबर ऑफ एलिमेंट्स के फॉर्म में, एलिमेंट्स के फॉर्म में। सेम है, अगर आप सी पास कर रहे हो तो सी के केस में आप श्योर हो सी का साइज क्या 2, तो इस केस में साइज क्या पास करोगे 2। फाइनली जब भी किसी फंक्शन के अंदर आप array सप्लाई करते हो then calling function के अंदर array का साइज क्या है, इसका इंफॉर्मेशन कभी भी कॉल्ड फंक्शन के पास बाय डिफॉल्ट अवेलेबल नहीं है। अगर आप ये इंफॉर्मेशन कॉल्ड फंक्शन के लिए सप्लाई करना चाहते हैं, array को पास करने का परफेक्ट वे क्या रहेगा, passing array with their size. Clear. अब इस केस में फंक्शन m1 one argument है, टू आर्गुमेंट, टू आर्गुमेंट और सेकंड आर्गुमेंट क्या है, इंटीजर टाइप ऑफ वैल्यू। तो इस केस में फंक्शन के अंदर एक और पैरामीटर डिफाइन करोगे लाइक इंटीजर n। इस केस में n क्या है, साइज ऑफ array. अब इसका एडवांटेज क्या मिलेगा इस केस में, प्रीवियस केस में लूप एग्जैक्टली 5 टाइम एग्जीक्यूट हुआ था, लेकिन इस केस में कंडीशन में 5 के प्लेस पर यूज क्या कर लोगे, n। Clear. Now solve this problem. इस फर्स्ट केस में अगर कॉन्सेंट्रेट करें, फर्स्ट केस में पॉइंटर p में क्या साइन होगा, इस बेस्ट केस क्या रहेगा, इससे कोई कंफ्यूजन क्रिएट ना हो इसलिए आप इसको कन्वर्ट भी मीन्स डायरेक्टली आप डिक्लेरेशन किस फॉर्म में प्रोवाइड कर सकते हो, pointers के फॉर्म में। और pointers के फॉर्म में या पॉइंटर के थ्रू array का सिंटेक्स फॉलो करके array के सारे एलिमेंट एक्सेस करना पॉसिबल है। लेकिन इस केस में एलिमेंट कितने एक्सेस होंगे, n elements. First case में अगर array ए का एड्रेस 100 है तो पॉइंटर में क्या आसान हो जाएगा, array ए के फर्स्ट एलिमेंट का एड्रेस। लेकिन फर्स्ट टाइम n का वैल्यू क्या पास हुआ 5, तो n का वैल्यू क्या हुआ 5, इसलिए लूप भी कितनी बार execute, only 5 times. Clear. Next time second array के केस में array के अंदर एलिमेंट्स कितने 10, पास क्या किया उन्हें 10, तो second time same variable n का वैल्यू क्या हुआ 5 और 10 10, तो 10 के रिस्पेक्ट में लूप कितनी बार एग्जीक्यूट हुआ 10 टाइम्स। क्लियर। सेम है थर्ड केस। थर्ड केस में array सी के साथ सप्लाई क्या किया, साइज ऑफ array सी, और सी का साइज क्या 2, तो नेक्स्ट टाइम एन का वैल्यू क्या हुआ इस केस में 2, इसलिए लूप भी कितनी बार एग्जीक्यूट हुआ ऑल्सो ओनली 2 टाइम्स। इसमें मैंने इंपॉर्टेंट केस क्या इस केस में, जब भी आप किसी फंक्शन के अंदर array का एड्रेस पास करें, array पास कर देना, array के साथ साथ array का साइज पास करना कंपलसरी है, अदरवाइज कॉल्ड फंक्शन के अंदर आपके लिए परफेक्ट और डायनेमिक लॉजिक्स प्रोवाइड करना पॉसिबल नहीं है। क्लियर। नेक्स्ट केस में इससे रिलेटेड जस्ट मैं आपको एग्जांपल्स प्रोवाइड करूंगा।